हेलो गाइज वेलकम टू तार्गेट फॉर आइक्यू देखे तोस्तों इस इंफोर्मेटिव वीडियो में बात करने वाले हैं उत्राखंड सिविल जज के बारे में पूरी डेटेल से बात कर लेंगे कि कैसे उत्राखंड में सिविल जज यानि जज बना जा सकता है लोगर को करती हैं यह पूरे डिसकस करने वाले हैं तो पूरी एक रणनीति के तहट साथ में कैसे हाउ टू बीकम सिविल जज इन उत्राखंड के बारे में पूरी चर्चा करने वाले हैं स्टार्टिंग से तो प्लीज वीडियो देख लें जो भी बिगनर है या उत्राखंड में चाहिए के लिए हम लोग कौसिज करते हैं साथ में लाग भी हम लोग पढ़ाते हैं जो इंफॉर्मेटिव के साथ साथ मोस्ट इंपोटेंट टोपिक्स हम लोग प्रोवाइड करने की पूरी कोशिएस पसंद आये तो चैनल जरूर सस्क्राइब कर लें और साथ में बैल आ सब्सक्राइब एक निकलती है उत्रकंट लोक से वाएयोग तो जैसे उत्तर प्रदीश में उत्तर प्रदीश लोक से वाएयोग के दिरों बिली में डिजीएस और क्या नाम है अर्याणा सभी अदर इस्टेट की लोगर कोड्स के लिए इस राजे सरकार के जो आयोग हैं वो तरह निकालते हैं ठीक हैं अब यहां पर हम बात करेंगे उत्राखंट सिविल जज्ज की और सिलेवस क्या है पेपर पैटरन क्या होता है कट ओफ क्या होती है देखो बिहार का अलग सब्सक्राइब पर प्रिदेश का अलग है तो सभी स्टेट का लगबग सेम से में हम यह पूरी तरह फोकस करेंगे उत्राखंट के बारे में तो चलिए देखते हैं सिलेवस और पेपर पैटरन साथ में कर्टोब भी मैं आप लोगों को बताऊँगा निगेटिव मार्किंग क प्रिदेश क्राइब परलेम्स में आप लोगों के एक पीपर होगा और वो जो पीपर होगा वो दो parts में होगा मींस part A और part B ठीक है जो innovate вчah नो जो पार्ट होगे वह total vi 같이 कोशन स उसमें होंगे और 200 मार्क के वो question होंगे means अब जो पहला पार्ट होगा वो GS का होगा आपका और वो 50 questions होंगे 50 marks के जो दूसरा पार्ट होगा उसमें 150 questions होंगे 150 marks के यानि each question will be one marks ठीक है यह इसमें यहाँ पर है और साथ में negative marking भी यहाँ पर होगी because यह pillium से तो mcu की format में आएगा means बहु बिकल्पी है प्रेशन यहाँ पर होंगे जैसे preliminary में होते हैं और negative marking यहाँ उत्रा खंड में one four की होती है ठीक है तो यह चीज आप लोग याद रखेंगे अब पर पार्ट first की बात कर लेंते तो इसमें सिधा सिधा में आप लोगों को बता दूँँ जैसे इन्होंने mention कर रहा है कि जन्रल नोलीज का होगा इसमें क्या होगा एक तो आपको general happening यानि current affair वर्ल्ड और पर्टिकुलरी लीगल इस पर से आएंगी ठीक है current इसके साथ साथ international law ठीक है international law इस्टेटिकली साथ में लीगली जैसे यूए नो चार्टर आपको पूरा पढ़ना है यूए नो चार्टर पूरा अच्छे से पढ़ना है भी आपको बहुत अच्छी केसे पढ़ना है इंडियन constitution यहां पर आता है ठीक है और साथ में आपको leading question उस साल के जिस जहां पर एक्जाम हो रहा है उसके वनियल के पूरे आपको leading questions पते होने चाहिए साथ में लेटेस्ट अवेडमेंट भी आप लोगों को पता होने यहां पर कभी-कभी एक-दो questions उत्राखंड से basic आता है और vivid में थोड़ा others में भी questions एक-दो बन जाता है ठीक है साथ में आप लोगों के लिए बैटा रहे कि पिछले 5 साल के आप लोग पेपर देख लेंगे तो आप लोगों को पूरी तिक्कत आपकी खतम हो जाएगी प्र के CPC आती है और Indian Panel Court आता है यह सारे सब्जेक्ट इसमें आते हैं जो मैंने बता दिये हिंदू-Muslim लोग यानि family law evidence CRPC, CPC, IPC और TPA यहां पर उत्राखंड civil judge प्रारंबिक परिक्सा में आता है जो पिल्लियम्स होता है यह फिर उसके बाद इसकी cut-off लगती है दोसों में से औ और cut-off जो अमूमन लगती है वो 160 पिलस या 5 प्लस माइनस 2 या 3 इतनी cut-off इनकी जाती है ठीक है तो यह cut-off मैंने आप लोगों को बता दिये बिकोज उत्राखंड एक छोटा राजी है यहाँ पर वेकैंसी कब निकलती है इस बार बड़ी मुश्किल से 30 वेकैंसी होई है जबकि जो पहला नोटिफिकेशन आया था केवल 17 वेकैंसी के लिए तो अब 30 वेकैंसी है इस टेम तो वेकैंसी यहाँ पर कम होती है इसलिए cut of जादा हाई जाती है उत्राखंड सीविजस के लिए cutoff मैंने आप लोगों को बता दिया ठीक है तो यह प्री का हमारा खंड हो गया अब देख लेरे मेंस इसके बाद ही cutoff लगने के बाद मेंस के लिए call करेंगे और जहां पर मेंस होगा सभी बच्चों का ठीक है अब मेंस इस में वही सेम होगा जो सेम प्रिलियम्स के खंड पार्ट यहान था मींस्तिंस और और याधिन जा सबसे अलग होता है यह paper other states में नहीं होता है basic knowledge of computer operational practical exam है यह practically होता है means आप लोगों को system दे देंगे Microsoft Office के लिए और आपको कुछ paperwork दे दिया जाएगा या आपको कोई operation वहाँ पर कर रहा लेंगे आप लोगों से तो यह होता है फिर उसके बाद होता है आपका वाइवार ठीक है तो यह mains का आप लोगों का है udah मेंस की cutoff लगने के बाद आपकी mains होगा मेंस के भाद आपकी पर call करे जाएगी इंटरिवियू के लिए तो यह पूरा आपका एक चरण हो गया मेनस का मेंस के बाद interview और interview के बाद फिर आप लोगों को पता ही इसा section होता है तो ये सारे paper यहां पर होंगे जो आप लोगों को मैंने बताएं है इसके बाद final cutoff बनेगी और cutoff के बाद selection होगा तो उत्रखंड में प्रिलियम्स में negative मार गए होगी means में ऐसा कुछ नहीं क्योंकि descriptive है सब लिखना होता है तो ये सारी चीजे means में भी वोई subject है जो प्रिलियम्स में है ये भी आद रखेंगे ठीक है तो ये सारी चीजे मैंने आप लोगों को बता दी है आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी कम सब्दों में मैंने जादे बात बताने की पूरी कोसिस करी है और प्लीज जो भी उत्राखंड की तैयारी में लग रहे है या उनका in future कोई planning है तो उनके लिए best of luck Thank you so much All of you मेरे साथ जुड़ने के लिए मिलता हूँ फिन next वीडियो में तब तक के लिए बंदे मात्रम जाहिन